Welcome back students, आपका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना। आपके अंग्रेजी कैसे स्ट्रांग हो, आपको आपके जो विषय हैं वो कैसे स्ट्रांग हो, आप परीक्षा के लिए कैसे तैयार हो, इसके लेकर के बहुत सारे वीडियोज़ मैं बनाया हूँ, आप उसे देखें, आप अपने आप में आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, एग्ज़ाम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करो और उनसे भी बोलो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। तो आज हम लोग क्लास एट के सब्जेक्ट English के सेट नंबर थ्री को देखेंगे, जो आपके JAC द्वारा जारी किया गया है। एग्जाम्स में इन्हीं सेट से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे सबसे पहले question number one, it means कि जो ट्वेंटी वन से शुरू है, लेकिन उसके पहले हम लोग पैसेज को पढ़ लेंगे, ठीक है। पैसेज को हम लोग पढ़ेंगे। यस, सी पैसेज में क्या क्या कहा जा रहा है, ये पैसेज देखिए। Sakshi Malik is an Indian freestyle wrestler from Rohtak district Haryana. Sakshi Malik जो है इंडियन फ्री स्टाइल रेसलर है, कुश्ती करने वाले हैं, फ्रॉम रोहतक डिस्ट्रिक्ट हरियाणा। हरियाणा की जो रोहतक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से वो बिलोंग करती है। Her father is a bus conductor and mother a superior at a local anganwadi, superior yes at a local anganwadi. उनके पिताजी यानी साक्षी मलिक के फादर जो थे, जो हैं सॉरी, वो एक बस कंडक्टर है, उनकी माँ जो है आंगनबाड़ी में सुपेरियर है या supervisor. She began training in wrestling at the age of twelve under a coach Ishwar Dahiya at an Indian sorry at an akhara in Chhotu Ram stadium Rohtak. तो साक्षी मलिक ने अपने बारह साल के उम्र में ही उसने रेसलिंग शुरू कर दिया था, उसका ट्रेनिंग शुरू कर दिया था, उसका अभ्यास शुरू कर दिया था। ईश्वर दहिया जो उनके कोच थे उनके अंडर में, ठीक है। कहाँ पे जो अखाड़ा है, अखाड़ा जो होता है वो जहाँ कुश्ती लड़ी जाती है, ठीक है, छोटू राम स्टेडियम, छोटू राम स्टेडियम जो है वहाँ पे जो अखाड़ा था वहाँ उन्होंने ट्रेनिंग करना शुरू कर दिया था, ठीक है। ये तो कुछ आपका पैसेज है, तो चलिए इसके क्वेश्चन आंसर हम लोग करते हैं, ठीक है। Twenty one, who is Sakshi Malik? Who is Sakshi Malik? आप देखें जो खेल का नाम दिया हुआ है, बॉक्सर, जिमनेस्ट, टेनिस प्लेयर, नहीं, मैंने आपको बताया साक्षी मलिक जो है एक रेसलर है, ठीक है, ऊपर ही बता दिया, ठीक है। फिर what was her father's occupation, उसके पिताजी क्या थे? मैंने आपको ऊपर में बताया कि उसके पिताजी एक बस कंडक्टर थे, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यस, Who was Sakshi coach? अब साक्षी का कोच कौन थे? मैंने आपको ऊपर में बताया, ईश्वर दहिया जो है वो साक्षी के कोच थे, ईश्वर, ईश्वर दहिया, ठीक है। चलिए हम लोग बैक जाते हैं, उस पैसेज के जो क्वेश्चन हैं उसको मैंने कंप्लीट किया। अब चलिए एक और पैसेज आपके सामने है, इस पैसेज को हम लोग पढ़ेंगे और इसके क्वेश्चन आंसर भी हम लोग सीखेंगे, ए, करेंगे, ठीक है। ये पैसेज है, coconut is the most important nut in the world. Coconut के बारे में बताया गया, जो नारियल है उसके बारे में, जो कि वर्ल्ड में जो है इम्पोर्टेंट रखता है। Not only it is one of the biggest of all nuts but almost all part of the tree are useful to man, to the man. Coconut का जो कोकोनट जो है वह उसके सभी पार्ट जो है, उसके पेड़ से लेकर के कोकोनट के सभी पार्ट जो हैं मनुष्य के लिए, आदमी के लिए बहुत यूजफुल होता है। It is an elegant palm tree growing up to a height of hundred feet. ये बहुत बड़ा, ये इसकी ऊंचाई हो जाती है, बहुत बड़ा हंड्रेड फीट तक इसकी ऊंचाई हो जाती है। The flesh of the green coconut is used as vegetable. Fresh, fresh of green coconut, green coconut जो होता है, जो जब पकता नहीं है उसके पहले कच्चा में ही उसको सब्जी के तौर पे यूज किया जा सकता है। The milk inside the young nut as fresh as drink, तो अंदर की जो मिल्क है उसे पिया भी जाता है। तो चलिए ये कुछ पैसेज में बातें कही गई है, इसका क्वेश्चन आंसर हम लोग देखते हैं। Twenty four, which is the most important nut in the world. यहाँ क्या बताया गया है? यहाँ बताया गया कि कोकोनट जो है सबसे इम्पॉर्टेंट है कहाँ पे, पूरी दुनिया में, ठीक है। Number twenty five, what is the height of an average coconut tree. मैंने आपको बताया एवरेज कोकोनट ट्री का हाइट होता है हंड्रेड फीट, तो आप यहाँ हंड्रेड फीट पे टिक कर देंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, अब देखो यहाँ जो दिया हुआ है, यहाँ एक दिया हुआ है complete the letter by choosing the correct option in question twenty six, twenty seven, twenty eight, यानी तीन क्वेश्चन यहाँ दिए हुए हैं जो आपको ब्लैंक स्पेस में भरना होगा। देखो यहाँ, यहाँ और यहाँ, तीनों जगह भरना होगा, भरना होगा। लेकिन इसके लिए आपको ऑप्शन दिया हुआ है twenty six, twenty seven, twenty eight, ये twenty six, twenty seven, twenty eight, इसके जो ऑप्शंस हैं इसी में से चुन करके आपको वहाँ भरना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। Complete the letter by choosing the correct option, यानी आपको एक लेटर लिखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट किया हुआ है, आपको सिर्फ इसमें भरना है। हाउस नंबर Ten forty eight Birsa Vihar Ranchi, twenty two December twenty nineteen. अब आपको लेटर लिखना है तो लेटर के लिए आप देखिए छब्बीस नंबर में जाइए। छब्बीस नंबर में क्या होगा, अब आप लेटर लिख रहे हैं किसको, सिद्धार्थ को। सिद्धार्थ को आप लेटर लिख रहे हैं तो रिस्पेक्टेड नहीं, ऑनरेबल नहीं, सर नहीं, आप क्या यूज़ करेंगे, आप यूज़ करेंगे डियर। यस, तो आप यूज़ करेंगे यहाँ डियर, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा तीन सही, डियर। ठीक है, फिर हम लोग बढ़ते हैं how are you, आगे बढ़ते हैं। How are you, I hope this letter finds you in good health. It has been almost a month since I join my new school. The classes are very spacious. ये अपने क्लास के बारे में बता रहा है। There are well equipped science with great collection of books. अब देखो ट्वेंटी सेवन में क्या लिखना है, देयर आर, देखो जो ऑप्शन है उसके अनुसार आपको चलना होगा। There are well equipped science, science में क्या होता है भाई, साइंस में क्या होता है, specimen of classes, none of these, equipment and kitchen. Science में होता है लेबोरेटरीज एंड लाइब्रेरी। ठीक है, तो आपको ऑप्शन नंबर वन को टिक करना, ऑप्शन नंबर वन को टिक करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। There is a big playground too. I am very happy in my new school. I believe my life here will be interesting and enjoyable. Convey my regards to, अब देखो ट्वेंटी एट में देना है, convey my regards to, convey my regards to कहाँ पे, योर पेरेंट्स, यानी नहीं बोलते हो लास्ट में अपने आ, जो धन्यवाद देते हो। ठीक है, तो आप यहाँ ट्वेंटी एट में आप टिक करेंगे तो आपके आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद योर्स लविंग राहुल, राहुल जो लिख रहा है वो अपना लिख देता है योर्स लविंग राहुल। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखो नंबर फोर पार्ट देखना है। Answer the question by choosing the correct option. Correct option आपको चुन चुनना है। The simple past form of verb, simple past form देना है। द डॉग, सब में देखना रन है, रन, रन का ही फॉर्म है, तो आपको लिखना है सिंपल पास्ट फॉर्म में लिखना, जो भी वर्ब आएगा वहाँ। The wrong, the dog simple past जो होता है यानी we to जो होता है वो आर ए एन होता है रन का, तो नंबर थ्री आप दे देंगे तो सही हो जाएगा। ठीक है, the dog ran after the cat. चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छे बच्चों, चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।
Yes, thirty number, choose the negative sentence. Negative sentence मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस में बनाया बताया है, बनाया भी सारे बहुत सारे वीडियोस को जिसमें नेगेटिव सेंस रहता है, यानी नॉट भी लगा रहता है, तो नेगेटिव सेंटेंस। शुरू के ही sentence, he did not complete his work, yes इसमें नॉट लगा हुआ है, तो ये जो है ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, थर्टी नंबर क्वेश्चन देखेंगे। The T, the indirect speech of the sentence, एक सेंटेंस लिखा हुआ है, the teacher said the sun rises in the east, इसका इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है, ये डायरेक्ट स्पीच में है, इसको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। बच्चों मैं बता दूं एक बात, जो इसका जो डबल इन्वर्टेड कोमा के भीतर सेंटेंस है ये बिल्कुल सत्य पे आधारित है कि सूरज जो है वो उगता ही है, सूरज पूरब में उगता है, ठीक है, पश्चिम में अस्त होता है। यहाँ लिखा गया कि the sun rises in the east, पूर्व में उगता है। तो ये बात जब सत्य हो तो वहाँ टेंस में कोई परिवर्तन नहीं करना होता है, सिर्फ दैट लगा देना होता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, the teacher said that the sun rose in the east, यहाँ रोज हो गया, गलत हो गया। The teacher said that the sun rises in the east, यहाँ बिल्कुल सही है, यहाँ कहीं कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, सिर्फ दैट लगा गया है और दैट लगा करके आपको बनाना है, तो ऑप्शन नंबर टू आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू आपका सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर टू को आप क्लिक कर देंगे, ये आपका ओके हो जाएगा। यस, आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब देखते हैं thirty two, thirty two number question क्या है, the correct modal verb in the sentence क्या होगा। We dash respect our elders, ये बिल्कुल नेसेसरी है और नेसेसरी जहाँ होता है वहाँ मस्ट का प्रयोग करना होता है। The, the correct modal verb in the sentence we must respect our elders, ठीक है, हमें अपने बड़ों की आदर अवश्य करनी चाहिए। थर्टी थ्री देखते हैं, the correct adjective in the sentence the magician wrote a black coat, wore a black coat. यहाँ इस सेंटेंस में आपको एडजेक्टिव खोजना है, तो एडजेक्टिव जो होती है वो किसी की विशेषता बतलाती है, किसकी, नाउन की। तो यहाँ कोट जो है वो नाउन है, लेकिन विशेषता बतला रही है ये ब्लैक, यानी कोट कैसा है, ब्लैक, तो ब्लैक जो हो विशेषता बतला रहा है, इसलिए यह एक एडजेक्टिव है, ठीक है। इस पर टिक कर देंगे, आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Number five, in the poem, thirty four question, पार्ट फाइव है thirty four question. In the poem my mother, when does the child say that he will meet his mother again? मैंने इस पोएम पे कविता, इस कविता पे वीडियो भी बनाया है, आप उसको देख लेना। ये ए पी जे अब्दुल कलाम की कविता है, अपनी जीवनी को उन्होंने लिखा है। तो कब वो मिलना चाहते हैं? On the great judgement day, यानी ऑप्शन नंबर टू आपका सही होगा, ऑन ग्रेट जजमेंट डे। ठीक है, थर्टी फाइव देखते हैं। Which title do Tania Sachdev hold? Tania Sachdev जो है उसे कौन सा टाइटल मिला था? International master and women grand master, international master and women grand master, women FIDE master, F I D master, women candidate master. तो इसमें आपको टिक करना है, जो आपके आंसर सही होंगे वो है उनको जो मिला था, उनको मिला था international master and women grand master, एक नंबर सही होगा। तानिया सचदेव जो आ, बहुत बड़ी प्लेयर है, उन्हें उपाधि दी गई थी international master and women grand master. ठीक है, थर्टी सिक्स देखते हैं। Why were the children in the class shouting for help? ये आपके चैप्टर जो है वहाँ से कहानी लिया गया है, रैटल स्नैक, ठीक है, Kali and the rat snake, वहाँ से ये है कि क्लास में सभी बच्चे हेल्प हेल्प क्यों कर रहे थे? वो इसलिए कर रहे थे क्योंकि क्लास में सांप घुस गया था और सभी सारे बच्चे जो है सो वो देख रहे थे सांप को, इसलिए वो हेल्प हेल्प कर रहे थे। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही होगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, थर्टी सेवन देखेंगे। यस, इसको क्लियर कर लेता हूँ। यह what does the poet do when his parents sit and talk in the evening? ये आपकी बुक से ही कविता से ली गई है, स्टोरी बुक से, ठीक है। He reads story books, he plays cricket, he goes out with friend, he talks to parents. जब उसके पेरेंट्स घर में बैठे रहते थे, बात कर रहे होते थे, तो लड़का जो है वो जो कवि है वो किताबें पढ़ रही होती है, जो स्टोरी है बुक्स, बुक्स की जो स्टोरी है उसको पढ़ रहे होते हैं। यानी ऑप्शन नंबर वन जो है आपका सही होगा। ठीक है, number thirty eight, who belong to Konethur? Konethur गांव से कौन बिलोंग करता था? तो कोनेथुर गांव से कौन बिलोंग करता था? काली। काली जो पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया कि विद्यालय में क्लास में सभी बच्चे हल्ला कर रहे थे, तो Kali and the rat snake से ये क्वेश्चन लिया गया है। तो काली का जो गांव था वो कोनेथुर था। ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं, इसको क्लियर कर लेता हूँ। यस, दो क्वेश्चन बचे हुए हैं। What did the baby eat, ये आपके पोएम से दिया गया है, आपके बुक से, पोएम बुक के पोएम से। बेबी ईट अ माइक्रोचिप, यानी ऑप्शन नंबर वन आप टिक कर देंगे। ऑप्शन नंबर वन जो है वो सही होगा। क्या खा गया था बेबी? माइक्रोचिप खा गया था। नंबर फोर्टी देखते हैं। What made Keshav pale and gloomy? Keshav को क्यों डर लगने लगा था, वो पीला पीला क्यों हो गया था? क्योंकि, क्योंकि the sight of the broken eggs, उसने जब, अ, उस पक्षी के कॉर्निश पे हाथ डाला तो अंडे जो है सो नीचे टूट गए थे, गिर गए थे, नीचे गिर के टूट गए थे। तब जैसे अंडा टूटा तो उसके चेहरे पे काफ़ी गंभीरता आ गई। तो ये सब चीज़ें देख करके उन्हें उनके चेहरे पीले पीले हो गए थे। The sight of the broken egg, जो अंडे थे वो टूट गए थे। तो बच्चों आज का ये सेशन कैसा लगा आप ज़रूर से ज़रूर बताना। आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। आपको अपने क्लास कक्षा में पास करना है, आपको अच्छे मार्क्स लाना है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching students.